हेलो यूटूब अड़िज कैसे आप लोग दोस्तों C Language के इस चैप्टर में आप सबका स्वागत है जा आज हम पढ़ने वाले हैं Variable और Constant दोस्तों सबसे पहला सवाल कि Variable क्या होता है, Constance क्या होता है अगर दोस्तों आप बुक में आंसर ढूंडते हैं, तो सबसे पहला आंसर आपको यह मिलेगा, कि जो constant होती है, वो fixed value होती है, और जो variable होती है, वो fixed नहीं होती है, तो आकर इसको कैसे proof करें हैं, या कैसे समझें, एक simple example लेते हैं, दोस्तों, नन्याँ आप लिखा है, x plus 4 equal to 7, तो यहाँ पर x क्या है, एक hidden value है, जिसको 4 के साथ add करने पर मुझा answer क्या मिला है, 7, तो जब आप इसको solve करोगे, तो x की value क्या मिल जाएगा, 3, अगर वहाँ पर 7 की जगा 8 होता, तो x की value क्या मिलती है, 4, अगर 8 की जगा वहाँ पर result 9 होता, तो आपको यहाँ पर क्या मिल अगर मैंने यहाँ पर सीधा सीधा लिखा होता, 3 plus 4 equal to 7, तो यहाँ पर 3 plus 4 equal to 7 है, अगर मैं 7 को 8 कर दो, तो क्या answer सही होगा, जवाब होगा, नहीं, क्योंकि आप यह लिख सकते हैं, कि x plus 4 equal to 9, लेकिन आप यह नहीं लिख सकते हैं, कि 3 plus 4 equal to 9, क्योंकि वह सीधा सीधा गल constant value क्योंकि आप उसको जैसा लिखरो as it is answer आपका वैसा ही आएगा दूसरी भाशन में बात करें कि x क्या है या फिर variable क्या है जिसमें आप किसी data या किसी value को रख सकते हैं जैसे मैंने x के अंदर यहां पर अगर 3 है तो 3 ही रहेगा अगर आपने वहां पर a रख दिया एक्स इक्वल तो आपने a ही रख दिया तो a ही रहेगा एक ही जगा वह कुछ और नहीं होगा क्लियर हो रहा है तो constant क्या हो गया fixed value और variable क्या हो गया not fixed value बतलब कि आप उसको उसमें कुछ भी रख सकते हैं अब दोस्तों एक और topic आपको मिलेगा अगर आप programming बैच के हैं तो तो आपको यहां पर एक और topic मिलेगा कि जो constant हो कितने टाइप के होते हैं बेसिकली दोस्तों constant जो होते हैं वो चार्ट टाइप के होते हैं आपको मिलेगा है इंटीजर constant अभी जो आपने देखा 3,4,5,6,7 यह होता इंटीजर constant ठीक है दूसरा आपको मिलेगा constant value यहां पर floating point constant इसमें कहां जैसे आपने लिखा 3.4 आपने लिखा 4.67 आपने लिखा 7 8.89 तो यह किसमें आपको count किया जाएगा, count किया जाएगा floating point constant value इसके अधर में आप देखो कि आपको और भी constant value मिलती है जैसे क्यों होता है character constant आप x के अंदर आप a b रख सकते हो आप x के अंदर b भी रख सकते हो आप x के अंदर c भी रख सकते हो लेकिन जो character होता है उसको रखने का जो symbol होता होता है apostrophe के अंदर यानि कि आप single quarter कहलो apostrophe के अंदर अगर आप single character ले लो क्राया character constant है जैसे a,b,c यह जो है character constant होता है single है इसलिए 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 के बात जो last होता है इसमें वह होता है spring constant जिसमें क्या होता है कि आप पूरा का पुरा word या फिर आप दो लेनी का तरीका होता है double quarter जैसा हमने देखा character constant जो था उसमें हमने लिया apostrophe या फिर single आप quarter कह लीजिए ठीक है लेकिन जो आपका string है इसमें double quarter के अंदर ही लेना होता है तो यह था दोस्तो variable और constant I hope कि यह जो concept हो आपको समझ में आया हो फिर भी दोस्तों अगर को doubt है तो नी सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर इट करें तक यह आगे की पी जो वीडियो से हैं उन पर notification आपको मिल सके थैंक यू